हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल अर्थशास्तर की नगरी फ्रेंड्स मैं आपको क्लास 12 की इकोनोमिक्स का फुल कोर्स कराऊंगा हिंदी में अगर आप क्लास 12 की इकोनोमिक्स का फुल कोर्स करना चाहते हैं हिंदी में तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आपके लिए जो मैं रोजाना एकोनोमिक्स की जो वीडियो अपलोड करता रहता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको जो है सबसे पहले मिल जाए साथ के साथ अगर आपको इकनोमिक्स के अंदर किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर में या किसी भी पर्टिकुलर कोशन में कोई भी डाउट आ रहा है यह मेरा वाटसेप नंबर है आप इसको सेव भी कर सकते हैं और मुझे वाटसेप पे उसकी पिक सेंड कर सकते हैं तो मैं आपको बता दूंगा कि उसका solution जो है वो क्या होगा इससे previous वीडियो में मैंने आपको जो concept clear कराया था वो कराया था कि विदेशी विन में दर जो है उसके मैंने आपको 10 questions बताया थे जिसमें से 5 questions के answer तो हमने उसी वीडियो में solve कर लिये थे अब बाकी के 5 questions के answer जो है हमारे रह गए थे तो इस वीडियो में आज हम उसी 5 questions के discussion करेंगे मैं आपसे request करूँगा अगर आपने मेरी first video नहीं देखी है जिसमें मैंने आपको 5 questions के answer बतायते तो उसके लिए link जो है मैं अपने description में दे दूँगा आप वहां से जो है मेरी वो वीडियो देख सकते हैं तो 6th question पर आज हम discussion करते हैं ज्यादा वीडियो नंबी नहीं करेंगे ठीक है न तो शुरू करते हैं विनमेदर का निर्धारन जो है वो कैसे होता है अब मैंने उसमें आपको बताया था कि लचीली विनमेदर में क्या हो अब कैसे होगा तो देखिए कैसे होता है सबसे पहले तो आपको इसके अंदर ग्राफ जरूर बनाना है ग्राफ कैसे बनेगा देखिए ग्राफ में आपको बता देता हूं ग्राफ के नंबर है इसके अंदर देखिए आपको क्या करना है यह हो गया आपका x-axis, यह हो गया जीरो अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं अमेरिकी डॉलर की मांग और पूरती डॉल- की कीमत रुपे में डॉलर की कीमत रुपे में यह आप यहां पर लिखना है y-axis पे अब निर्धारन कहां पर होगा विदेशी विनमेदर का निर्धारन या लचीली विनमेदर का निर्धारन आपके यह कह सकते हो कहां पर होता है जिस पॉइंड पर सबसे पहले आपको क्या ब को बनाना है पूर्तिवक्र और यह हो गया आपका पूर्तिवक्र यह हो गया s s तो यह आपको लिखना है कि जिस बिंदू पर विदेशी विनमे दर का निर्धारन कहां पर होता है जिस पॉइंट पर विदेशी विनमे की मांग और विदेशी विनमे की पूर्ती जिस पॉइंट पर बराबर हो जाती है वहीं पर विनमे दर्का क्या हो जाता है निर्धारन हो जाता है तो जहां पर भी ये प्रतिछेद कर रहे हैं जहां पर भी ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहीं पर विनमे दर्का निर्धारन हो ज जाता है मालव इनमेदर का निर्धारन हो गया फॉर एक्जामपल के लिए 50 रुपीज ठीक है ना ये एक एक्जामपल ले लिए 50 रुपीज और एक डॉलर के लिए ठीक है ना एक डॉलर के लिए 50 रुपीज अब क्या करना है अब देखिए अब होता है कुश्चन शुरू इ विदेशी मुद्रा की मांग और विदेशी मुद्रा की पूर्थी आपस में बराबर है इस बिंदू पर 50 संतुलित कीमत है और यह संतुलित मात्रा है एक डॉलर और 50 रुपीज अब अगर अब हमें दिखाना इसमें फ्लक्चुएशन कैसे होता है अब अगर मान लीजिए भ अमेरिका से जादा चीजे आयात करने लगे में आपको बताया था मांग कब होती है हमें जब हम आयात जादा करते हैं जब हम विदेशों की वस्तुएं खरीदते हैं तो क्या होता है तो हमें विदेशी मुद्रा की मांग होती है और जब विदेशी हमारी वस्तुएं रहा है तो वीडियो को लास तक देखेगा स्किप मत करिएगा 78910 सबका अंसर इसी ग्राफ के अंदर है अब देख लीजिए विनमेदर का निर्धारन तो यह हो गया कि जिस पॉइंट पर विदेशी विनमे की मांग और विदेशी विनमे की पूर्ती जहां पर भी आपस में बरापर हो जाते हैं वहीं पर विनमेदर का निर्धारन हो जाता है अब कोशन नंबर 78910 इन सबका अंसर क्या है अब माल लोगर भारत को विदेशी विनमे की मांग जो है वो जादा हो गई डॉलर की मांग जादा हो गई तो बहीं जब मांग जादा हो जाती है तो मांग व पूर्ती वक्र को यहां पर इंटरसेक्ट कर रहा है अब यह नए वाले पूर्ती वक्र को यहां पर इंटरसेक्ट कर रहा है तो इससे क्या हुआ जब मांग बढ़ती है तो ये देखिए ये क्या शो करना है अब ये माल लिजिए विन में दर बढ़ गई क्योंकि अब माल लिजिए इसको लिख लिजिए 60 ठीक है विन में दर क्या हो गया विन में दर बढ़ गई और मांग क्या हो गई यहाँ पे आ गया यह इसको dot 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 कर लीजिए और यह हो गई कम और यह क्या शो कर रहा है यहाँ पर पूर्ती बढ़ गई पूर्ती बढ़ गई और मांग कम हो गई पूर्ती यहाँ से यह बढ़ गई क्यों बढ़ गई पूर्ती बढ़ रही है और मांग मांग क्या हो रही है डॉलर की वो देखे मैंने आपको बताया था कि विदेशी विनमे दर और विदेशी मुद्रा की मांग में विप्रीत संबंद होता है जब जब विदेशी विनमे दर बढ़ती है तो विदेशी मुद्रा की मांग कम हो जाती है और जब विदेशी विनमेदर बढ़ती है तो विदेशी मुद्रा की पूर्थी क्या हो जाती है बढ़ जाती है तो अगर अब इससे क्या हुआ यहाँ पर कॉनसेप्ट समझना जरूरी है जब भारत जो है अगर अमेरिकी डोलर की माँग ज़्यादा हो जाती है, तो विनमेदर बढ़ गई, पचास से साथ हो गई, इसका एक डॉलर को कह पड़ा, इसको कहते हैं, मुद्रा का हरास, मुद्रा का हरास का क्या मतलब है जिस एक डॉलर को खरीदने के लिए पहले भारत को 50 रुपे देने पड़ते थे अब उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए कितने रुपे देने पड़ेंगे उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए अब आपको 60 रुपीज देने पड़ेंगे मतलब मुद्रा की क्रेश शक्ति क्या हो गई मुद्रा की क्रेश शक्ति हमारी कम हो गई जो हम 50 रुपे में पहले एक डॉलर खरीद लेते थे अब उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए 60 रूपीज देने पड़ेंगे मतलब देशी मुद्रा की क्या हुआ क्रेशक्ति कम हो गई इसे कहते है मुद्रा का हरास तो मुद्रा का हरास क्या होता है जब हम यह कह सकते हो जब एक डॉलर की कीमत 50 से 60 हो जाती है जब हमें एक डॉलर खरीदने के लिए 50 रूपे की बज़ाए 60 रूपे देने पड़े मतलब मुद्रा की क्रेश शक्ती जब घड जाती है उसे कहते हैं मुद्रा का हरास ठीक है न जो आपका 7 कोश्चन है और अगर मालो सप्लाई बढ़ जाए तो जगर सप्लाई बढ़ जात है तो इसको दाइं और खिसका दीजिए एसवन एसवन अब क्या हुआ अब यह कहां पर इंटरसेक्ट कर रहा है यह इंटरसेक्ट कर रहा है यहां पर पुराने वाले को तो इससे क्या हुआ इससे विनमेदर क्या हो गई कम हो गई 50 से कितनी हो गई 40 ठीक है ना 50 से कितनी हो मुद्रा का अधिमूलियन इसे कहते हैं मुद्रा का अधिमूलियन मतलब जिस एक डॉलर को खरीदने के लिए पहले हमें 50 रुपे देने पड़ते थे अब उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए अब हमें कितने पैसे देने पड़ेंगे अब हमें केवल 40 रुपीज देने पड रे इसे कहते हैं मुद्रा का अधि मुल्यन मुद्रा का अधिमॉलियन में आप एक मुद्रा की केमत 50 तो spec tanto उर्पे से गड़कर 40 तो एक今 एक कुशन नामबर रेक ता विनमेदर का निर्धारन काशीक होता है वो मैं जिस पॉयंट पर विदेशी मुद्र की मांग और विदेशी मुद्र की पूर्ती आपस में बराबर हो जाती है। उसे वहीं पर विनमेदर का निर्धारन हो जाता है कोशन नमबर साथ ता के मुद्रा का हरास का क्या मतलब होता है जब हमारी मुद्रा की क्रेश शक्ति घड़ जाती है जब उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए 50 रुपे की बजाए 60 रुपे अगर हमें देने पड़ जाए त बढ़ जाती है उसे कहते हैं मुद्रा का अधि मुल्यन तो भई हरास हो गया और अधि मुल्यन हो गया तो अब एक ओर रहे गया वह है अव्मुले आपको क्या ध्यान लखना है आपको और अधि मुल्यन में सरकार और RBI का कोई भी रोल नहीं होता है अव मुल्यन क्या होता है अव मुल्यन से देखिए अव मुल्यन लचिली विनमेदर का पार्ट नहीं है तो भई अव मुल्यन जो है वो यहाँ पर नहीं होता है लचिली विनमेदर में अव मुल्यन के लिए जैसे मान लो के भाई एक डॉलर एक डॉलर अगर मान लो फॉर एक्जामपल के लिए 50 रुपीज का था एक डॉलर कितने का था 50 रुपीज का था ठीक है ना और अब अगर एक डॉलर की कीमत अगर 50 से कितनी हो जाए 60 रुपीज हो जाए और ये सरकार क्या कर रही है जान बूचकर कर रही है कि जिस एक डॉलर को खरीदने के लिए हमें पहले 50 रुपे देने पड़ते थे अब उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए हमें 60 रुपीज देने पड़ेंगी अब इससे क्या होगा इससे यह अब मुल्यन कप करती है सरकार यह आपको ध्यान रखना है सरकार ऐसा क्यों करेगी अब आप क्या होगी सरकार पागल थोड़ी है एक डोलर खरीदने के लिए जिस चीज के लिए में पहले 50 रुपे देने पड़ते थे अब उसी एक चीज को ख क्या होगा आयात घड़ जाता है और एर मुद्रा की पूर्ति प्रतेक्श संबन्द होता है अब हुआ क्यों में न Γ्यान धाया और इस चीज से क्या होगा आयात घड़ जाता है ऑर निरियात बढ़ जाता करती है जब भुक्तान शेश में घाटे का ला होता है ठीक है ना जब ड़िशिट चलना होता है तो ऐसा सरकार तब करती है तो इसमें आपको क्या लिखना है मूल्यन में जब सरकार या आर बी आई जान बूच कर अपनी मुद्रा का मूल्य मांच जो है वो अधिकारी कर मुद्रा कि क्रेय शक्ति घंट गई उसको कहते हैं मुद्रा का的 जिस एक डॉलर को खरीदने के लिए पहला पचास रुपए देने पढ़ रहे हैं ठीक है ना उसको कहते हैं अब मुल्यन इसमें विदेशी मुद्रा की मांग और विदेशी मुद्रा की पूर्ति का कोई भी रोल नहीं है तो आपको दो चीजे ध्यान लखने हैं जैसे कोशन नमबर टैन ता आपका डिफरेंस ठीक है सिक्स हो गया आपका निर्धान म है और जो मुद्रा का अधि मुल्यन है दो चीजे आपको ध्यान लखने हैं पहले बात तो यह लचीली विन में दर के कारण होता है और दूसरा यहां पे सरकार और आर्बियाई का कोई भी रोल नहीं होता है यहां पे सरकार और आर्बियाई कोई भी हस्तशेप नहीं करती ह जब कि मुद्रा का अफमूलेन में क्या होता है यह पे सरकार और आर्बियन हस्तेशेप करती है सरकार ही जान बूच कर ये करती है क्यों करती है क्यों कि जब बजटी गार होता है तब करती है एक डोलर की क testoster जो पहले 50 का था वो ही अब एक डोलर 60 रूपीज का है लगता है इसलिए सरकार जानमूझकर यह ऐसा करती है यहां पे मुद्रा विदेशी मुद्रा की मांग और विदेशी मुद्रा की पूर्ती का कोई भी रोल नहीं होता है ठीक है ना तो यह तीनों कॉंसेप्ट थे विदेशी मुद्रा की मुद्रा का हरास मुद्रा का अब मुल्यन और धर का निर्दारन कैसे होता है यह मैंने आपको ग्राफ इसका बताई दिया ग्राफ इंपोर्टेंट है इसको आप एक्स्प्लेइन भी कर सकती हो कि भाई जब भारत के लिए विदेशी मुद्रा की मांग बढ़ जाती है तो मांग वक्र जो है डीडी से किसक कर डीवन डीवन पर पोच जाता है परिणाम सरुप क्या होता है विनमेदर पचास से साथ हो जाती है इसका मतलब क्या हुआ जिस एक डॉलर को खरीदने के लिए हमें पहले पचास रुपे देने पड़ते थे उसी एक डॉलर को खरीदने के लिए अब हमें सिक्स्टी रु पीजी में अब देने पड़ेंगे इसे मुद्रा का अधिमुल्यन कहते हैं इस ग्राफ को आप यह एक्स्प्लेइन कर सकते हो ग्राफ जरूर बनाकर आना है इकनोमिक्स के इंदर ग्राफ के ही नंबर है और एक्स्प्लेनेशन के कितना जितनी अच्छी आप उसको कि विन में दर का निर्धानन कैसे होता है मुद्रा का हरास मुद्रा का अधिमुल्यन अब मुल्यन जो है वो क्या होता है ठीक है ना अगर आपको इसके इंदर कोई भी क्वैरी है कोई भी इशु है आप फ्रीली मैंने वाट्साइप नंबर देहीं रखा है डिपन नाइन 0158 317 यह मेरा वाट्साइप नंबर है अगर आपको इसमें किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर में किसी में भी रास्टाइब अगयरा में मुद्री बच्चों को दिक्कत होते हैं किसी में भी कोई भी डाउट है कोई भी इशु है आप मेरे से मेरे वाट्साइप पर पूछ सकते हैं ठीक है कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं मैं बता दूगा कि यह इसका इसा सोलीशन हो घो तो मिलते हैं आप से अगर प sites इस ज्लूड़ यह पसंद आए ओ तो have a good day, bye-bye.